बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामती कहे साथ जी, भया चर्चा का वखत, अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे इन वखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। भविष्य पुराण में राजा कहे जुकचार, वचन जो है व्यास के ताको करो विचार, ताको करो विचार। भविष्य पुराण में।
सभी उपस्थित आत्मीय सुंदर साथ तथा धर्म प्रेमी सज्जनों को Pranam Ji. आज छः गते से हम श्रावण के Beetak साहेब की चर्चा शुरू प्रारंभ करने जा रहे हैं। आज जिस प्रकार से हम देखते हैं भारतवर्ष, पूर्व काल से यदि हम देखें भारतवर्ष में किस प्रकार से हम अध्ययन तथा अपने परिवारजनों को ज्ञान दिया करते थे। शुरुआत के दिनों में यदि हम आगे जाकर देखते हैं तो वहाँ पे हमें चार आश्रमों का वर्णन मिलता है। पहला आश्रम जो होता था वो ब्रह्मचर्य आश्रम होता था, उसके बाद आता था गृहस्थ आश्रम तथा तीसरा वानप्रस्थ और अंतिम में संन्यास आश्रम आता था। जब बालक ब्राह्मण का होता तो आठ बरस की उम्र में उसको गुरुकुल भेज दिया जाता। यदि वैश्य का पुत्र होता तो उसको बारह वर्ष लगते, क्षत्रिय का पुत्र होता तो ग्यारह वर्ष में ही उनको गुरुकुल भेज दिया जाता तथा यदि शूद्र का पुत्र होता तो सोलह वर्ष की उम्र में भी उसको गुरुकुल में भेज दिया जाता, जिसके कारण से वो ज्ञान ग्रहण कर सके। उस समय में आत्मिक ज्ञान के रूप में वेदों को ही पूर्वतया मान्यता देते हुए गुरुकुल में वेद का अध्ययन करवाया जाता था।
अब जब बालक आध्यात्मिक अध्ययन तथा भौतिक अध्ययन करने के बाद 25 साल का हो जाता था तो वो खुद निर्णय लेता था कि मैं घर जाऊं या ना जाऊं। यदि मैं समाज को कुछ देने की चाह रखता हूं तो मैं सन्यासी बनने के लायक हूं, तो वो सन्यासी बनता था, वरना वो अध्ययन करने के बाद अपना घर जाता था। गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करते हुए अब वो एक नया जीवन का प्रारंभ करता था। धीरे धीरे गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी वो अध्यात्म पथ को कभी छोड़ता नहीं था। वो उस समय भी अध्ययन करता था। वो गुरुकुल के बच्चों को दान तथा परोपकार के रूप में जो कुछ भी वो कमाता था वो अपना भाग देता था। तथा धीरे धीरे जब वो 50 साल का हो जाता, अपने बच्चे भी अब कमाने के लायक हो जाते हैं, तो अपने परिवार को छोड़ के वो वन के तरफ जाता था। उस समय वो फिर भी परमात्मा के ही खोज में रहता था। और अंतिम में जब वो अध्ययन करके 75 साल के हो जाता था, तब जाकर जो ज्ञान उसने हासिल किया है वो समाज को बांटने के लिए संन्यास भेष धारण करके अपने बीवी को तक छोड़ के पूरे संसार में भ्रमण करते हुए, भारत में भ्रमण करते हुए ज्ञान को फैलाता था। वेद में कहा गया है कि 100 बरस तक हमें जीना चाहिए और इच्छा रखते हुए जीना चाहिए। लेकिन आज के वर्तमान स्थिति में हम क्या कर रहे हैं और किस प्रकार से जी रहे हैं ये हम खुद देख सकते हैं। वर्तमान स्थिति में हम छोटे से बच्चे को यदि स्कूल भेजते हैं तो वहाँ पे अध्यात्म की पढ़ाई नहीं होती। वहाँ पे एक भौतिक पढ़ाई है। भौतिक पढ़ाई में हमें कुछ बनने के लिए तो कहा जाता है, लेकिन वहाँ पे क्या बनने के लिए कहा जाता है? या तो हमें कोई इंजीनियर, डॉक्टर, या तो ऐसे पद के लिए जहाँ पे एक नौकरी मिले और उस नौकरी के दौरान हमें ढेर सारे पैसे मिले जिससे हम दूसरे को दिखा सके कि हम कितने पढ़े लिखे हैं। लेकिन इस पढ़ाई से जो धन हमने कमाया, उस धन से क्या हमने अध्यात्म का लाभ पा सकते हैं? तो समाज में इस प्रकार की जो दौड़ चली आ रही है, जो दिखावा की दौड़ चली आ रही है, उस समय में वेद होते हुए भी इस समय में हम Bitak की चर्चा करने जा रहे हैं। हम ये सोचे कि इस Bitak में क्या मिलेगा। Bitak की चर्चा तो हम सुनेंगे, पहले भी सुन रखा था और जो नए व्यक्ति आए हैं उनको भी सुनना ही है, लेकिन क्या नया चीज मिलेगा जिसके कारण से हमें जो संसार में रहते हुए भी हम किस प्रकार अपने आप को जाने, किस प्रकार दूसरे को ये बता सके कि तुम कौन हो, मैं कौन हूँ और हमें जाना कहाँ पे।
धनी सिर्फ बाहरी सुंदर साथ को जो अभी समाज से जुड़े नहीं है, सिर्फ उनको नहीं कह रहे, अपने सुंदर साथ को तक कह रहे हैं कि जो सुनकर भी ना सुना करे। रे हो दुनिया बावरी खोवत जन्म गवार, मदमाती माया की छाकी सुनत नाही पुकार। हे दुनिया वालों, तुम लोग पूर्णतया से पागल हो चुके हो। और पागल इस तरह नहीं कि तुम अध्ययन नहीं करते, पागल इस तरह कि तुम इस माया की दुनिया के जो नशा है उसमें पूर्णतया से भीग कर तुम पागल हो गए। रे हो दुनिया बावरी खोवत जन्म गवार, और जो जन्म तुम्हें कितने दिन तक के लिए मिला है, जो जन्म अब है, जो अभी जीवन मिला है, उसको यदि तुम सदुपयोग नहीं कर सकते तो कल जाकर क्या तुम इस जीवन का लाभ उठा सकते हो या नहीं? तो तुम इस जन्म के जो श्वास आना और जाना हो रहा है, जो एक घड़े में पानी भरा हुआ है और थोड़ा सा छोटा सा छेद पड़ा है, उस छोटे से छेद में से वो बूंद गिर रही है और पता भी है कि घड़े में से वो पानी खत्म होना भी है, और फिर भी हम संभल नहीं रहे, फिर भी हम उससे प्यास नहीं बुझा रहे, हम बस उस पानी को बहते हुए जाने दे रहे हैं। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि खोवत जन्मवार और मदमाती माया की छाती सुनत नाही पुकार। जो मैं पुकार कर कर के तुम्हें ये कह रहा हूं कि तुम कहाँ के हो, कहाँ जाना है, ये भी तुमने इस माया के नशा में भुला दिया। और तुम हमेशा चर्चा सुनने के लिए तो आते हो, सुनते भी हो, लेकिन ये सुना हुआ सिर्फ माया की दुनिया में जाने के बाद तुम फिर से भूल जाते हो। तो इस प्रकार से जब महामती जी पुकार पुकार के आप लोग को, हम लोग को समझाते हैं कि हम किस प्रकार से इस माया से आगे बढ़े, तो अब हम सुने कि इस बीतक में क्या कह रहा है, क्या बीतक क्या है, बीतक क्यों कहा जाता है। श्रावण मास के चतुर्थी में जिस प्रकार से कुछ घटना होती है, उससे पहले मैं बीतक का थोड़ा सा ज्ञान देना चाहता हूँ जो नए आए। बीतक उस इतिहास को कहते हैं जिसमें सिर्फ एक घटनाक्रम ना होके उसमें पूर्णतया से जो परमधाम से लेकर इस दुनिया में होने वाली हर घटनाएं से लेकर अब जो ब्रह्मा आत्माओं ने जो लीला किया है इस दुनिया में आके, तो उस दुनिया से लेकर अब किस प्रकार से परमधाम की ओर जाना है वो लीला तक बता दिया है, उसको हम बीतक कहते हैं। बीतक में क्या-क्या चीज़ें हमें समझना है वो पूर्णतया से अब धीरे-धीरे हम करते हुए समझेंगे।
भविष्य पुराण में।
तो यहाँ पे जब Bitak की शुरुआत होती है, Bitak के शुरुआत के दिनों में यहाँ पे एक लीला हो रही है, सत्रह सौ इक्यावन की बात है। वहाँ पे श्री जी अंतर्ध्यान की लीला करने वाले हैं। स्वयं ब्रह्ममुनिया पूर्णतया से वहाँ रोकर बिलखते हुए अपने तन को त्यागते हुए अपने सुंदर साथ होने के जो नाता है, जो परमधाम के संबंध है, उसको उजागर कर रहे हैं। लेकिन वहाँ पे एक शख्स है जो अभी भी विरह के उस तड़प में रो तो रहा है, लेकिन अपने तन को नहीं त्याग रहा। वो और कोई नहीं, वो स्वयं लालदास जी हैं। क्या वो शिरोमणि सुंदर साथ में नहीं गिने जाते थे? क्या उनको परमधाम की ब्रह्ममुनि नहीं कहा जाता था? कहते हुए भी, लेकिन फिर भी वो यहाँ पे हमारे सुंदर साथ के लिए वो कहते हैं, ना तो हम सिरदार शिरोमणि, हम भी सिरदार शिरोमणि के उसी नाम से गिने जाते थे, फिर भी वो राज हुकुम का था, इसी कारण से मैं इस दुनिया में टिका रहा और इसी कारण से ये जो Bitak लिखा गया वो किसके लिख-, लिए लिखा गया? जो Bitak सुंदर साथ अब भी इस दुनिया में माया के नशे में डूबे हुए उनके लिए ही लालदास जी ठहरे हैं, वरना वो चाहते तो विरह की अवस्था में अपने तन को त्याग सकते थे। लेकिन इस चीज को पता होते हुए भी फिर भी हम इस Bitak के उस गहराई को नहीं समझ पाते। Bitak की उस गहराई में जाते हुए भविष्य पुराण की बात से पहले तीन स्वरूप की Bitak की बात आती है। तीन स्वरूप की जो Bitak है उसमें किस किस की लीला होती है? शुरुआत धनी श्री देवचंद्र जी, दूसरा हमारे स्वयं Shri-Prannath जी जो मेहराज जी के तन पे लीला करते हैं, तथा तीसरा छत्रसाल जी के अंदर बैठते हुए स्वयं Prannath जी ही लीला करते हैं। तीनों स्वरूपों की Bitak क्यों कहा गया? क्योंकि एक स्वरूप लीला कर रहा है जो तीनों तनों के अंदर पूर्णतया लीला करते हुए हमें आत्म जागृति के पथ पर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। हम सुंदर साथ तथा हम जो बाहर से इस दुनिया पे आए हैं, शुरुआत के दिन से हम चलें, जब हम जन्म लेते हैं तो हम क्या सोचते हैं?
हम एक छोटे से बच्चे हैं और छोटे बच्चे कुछ सोचता नहीं, वो खेलता कूदता है और खाता है और उसी समय में उसका जीवन ऐसे ही व्यतीत होता जाता है। जब वो बड़ा हो जाता है तब समाज के उस परिवेश में वो शादी कर लेता है, वो कुछ अध्ययन करता है, उसको कुछ नौकरी मिलता है और अंतिम में जब वो थोड़ा सा और उसका उम्र बढ़ जाता है तो धर्म कार्य के कार्य में लगने की थोड़ा सा वो सोचता है, लेकिन फिर भी वो कुछ ढूंढ नहीं पाता। लेकिन फिर भी उनकी इच्छा है कि वो कुछ ढूंढे, वो कुछ पाए और वो कुछ वो पाने के बाद कुछ उसको प्राप्त करना है। हम कौन हैं? यहाँ पे वाणी कहती है, पहले आप पहचानो रे साधु, पहले आप पहचानो, बिना आप चीने पार ब्रह्म को कौन कहे रे मैं जानो। यदि हम मनुष्य तन होके भी हम खुद को पहचान नहीं करते, हम खुद के विषय में नहीं जानते और हम खुद ये नहीं सोचते कि हम जो आत्मा है हमें जुड़ना किससे है। यदि हम इस समाज से और इस परिस्थिति से भागते रहेंगे तो किसी ना किसी दिन हमारे मृत्यु निश्चित है और जो मृत्यु आएगी उस समय में रोने के सिवाय हमारे पास कुछ नहीं रह जाएगा। इसलिए धनी यही कह रहे हैं कि जो चीज तुम्हें ढूंढना है वो अभी है और इसी समय पे ढूंढना है। बाद में यदि ढूंढने की प्रयास भी करोगे तो वृद्धपन क्या है, ये दुख है। रोग क्या है, ये दुख है। और जो चीजें हम समा के बैठे हुए हैं वो सब दुख का ही कारण है। संसार के लोग सुख ढूंढ रहे हैं, संसार के लोग हर चीजों में सुख ढूंढते हैं, लेकिन सुख किसी में नहीं मिलता, ये पता होते हुए भी फिर भी उसी माया के नशे में डूबने के लिए वो तैयार रहते हैं। आज हम समाज में ज्ञान बांटते हैं, समाज के लोग ज्ञान लेते हैं और जो समाज में ज्ञान बांटते हैं वो स्वयं भी माया की इस लपेट में पड़े हुए हैं। जो नशा है वो उसको क्या कहा जाता है, महासागर के रूप में लिया जाता है। माया छे अति बलवंती कहकर धनी ने रास ग्रंथ में कह दिया है कि वो पूर्णतया से बलवान है और जो मायावी जगत पे हम आए हैं, जो आत्माएं हैं तथा जीव है, जो भी है, अभी इस स्थिति में हम एक मनुष्य तन पे हैं और हम मनुष्य हैं। यदि हम मनुष्य हैं तो मनुष्य से देवत्व की ओर हम कैसे जाए, पहली बात तो हमें यह सोचना है। लेकिन आज मनुष्य होकर पशु की तरह हम क्या करते हैं, हम पशु की तरह ही व्यवहार करते हैं, जिस कारण से आज हर कोई किसी को नकारात्मक दृष्टि से देखता है। हर कोई आज शरीर से शरीर भाव में देखता है, कोई भी ऐसा नहीं मिलता जो किसी को आत्मिक भाव से बुलाए। तो इस दुनिया में धनी यही कहते हैं कि हम सुंदर साथ किस प्रकार से इस मायावी दुनिया से परे हो, तो इस वितक के द्वारा हम आगे बढ़ते हुए उसमें ले जाते हैं। परंतु वहाँ तक जो वितक की गहराई समझने के लिए, जो ब्रह्म मुनियों के उस जीवन कथा को समझने के लिए और स्वयं जो अक्षरातीत जो परमधाम से अपनी शक्ति को भेजते हुए इस ब्रह्मांड में जो लीला किया, उस ज्ञान को समझने के लिए क्या हम तैयार हैं या नहीं? हम क्या इस मन, बुद्धि, चित्त और अहम से परे हैं या नहीं? यदि हम इस शरीर के ही जुड़े हुए अंग और अंतस्करण से जुड़े हैं तो अवश्य ही हम मन और बुद्धि के खेल से ही इस बीतक और वाणी को समझेंगे। जब मन और बुद्धि ही इस दुनिया का है तो हम किस प्रकार से इस शब्द को उस परमधाम तक जोड़ सकते हैं? तो इसीलिए कहा जाता है कि बीतक और वाणी को समझने के लिए हमें पहले इस मन और बुद्धि को सात्विक बनाना होगा, तब जाकर हम इस ज्ञान को अपने हृदय पे धारण कर सकते हैं। तो शुरुआत होती है जब मनुष्य तन हो जाता है। अब वितक में कहा जा रहा है भविष्य पुराण में, जो भविष्य पुराण है वो अठारह पुराणों में गिने जाते हैं। अठारह पुराण में अंतिम पुराण भविष्य पुराण है, जिसका लेखक महादेव कहा गया है। वैसे तो संसार में हर कोई यही सोचता है कि व्यास के द्वारा ही पूर्णतया से ये पुराण रचे गए हैं। अठारह पुराण कुल मिलाकर कहा गया है, लेकिन वैदिक में पुराण का मतलब इस अठारह पुराण को नहीं लिया जाता। जो पुराण होते हैं उसको इतिहास कहा जाता है। इतिहास पुराणाभ्याम पंच वेदाः। स्वयं छांदोग्य उपनिषद में पुराण को क्या कह दिया है कि वो पंच वेद है, लेकिन जो अठारह वेद अठारह पुराण है वो अठारह पुराण नहीं बल्कि उस ब्राह्मण ग्रंथ को तथा आरण्यक ग्रंथ को पुराण कहा गया। लेकिन उसमें प्रमाण और किस प्रकार से वहाँ लेख है वो हमें पढ़ने के बाद ब्रह्म ज्ञान के विषय में पता चलेगा। लेकिन जो अठारह पुराणों में जो भविष्य पुराण की अब बात आई है, ये भविष्य पुराण क्यों लिखा गया और भविष्य पुराण में क्या चीजें हैं जिसके द्वारा इस वितक में इसका जिक्र आया है। तो हम जब ये देखें तो यहाँ पे भविष्य पुराण, इसका यदि हम अर्थ लगाएं, जिस पुराण में भविष्य की बातें हो उसी को भविष्य पुराण कहा जाता है।
राजा कहे जुग चार।
तो जिस पुराण में इतिहास हो उसी को पुराण कहा जाता है। पुराण का साधारण सा ही अर्थ है पुरातत्व, जो पुराना हो और इतिहास का हो उसको पुराण कहा जाता है। तो भविष्य पुराण में क्या चीज है, इस वर्तमान इसमें यहाँ बताया गया है कि यहाँ पे राजाओं का वर्णन है, जो चार युगों का राजाओं का इसमें वर्णन मिलता है। राजा किसको कहते हैं? यदि हम पूछें राजा किसको कहते हैं, तो सामान्य सा अर्थ यही लगता है कि जो राजतंत्र में सबसे बड़ा सत्ता का पद है उसको राजा कहा जाता है। भारत में राजतंत्र कब था? यदि इतिहास पलटाकर हम देखते हैं, जब ब्रिटिश काल लगा तब जाकर यहाँ के राजतंत्र को तोड़ दिया गया। तब जाकर ब्रिटिश ने यहाँ पे भारत को दबाकर उन्होंने राज्य किया। 1947 में गांधी जी के द्वारा तथा अनेकों योद्धाओं के द्वारा यहाँ पे संग्राम होता है, जिसके कारण से अब जाकर हमें स्वतंत्रता मिलती है। 1950 में भारत का संविधान बनता है, तब जाकर लोकतंत्र कहा जाता है। लोकतंत्र आने के बाद अब जनता क्या कर सकते हैं, अपने मत के द्वारा, अपने चुनाव के द्वारा किसी को राजा बना सकते हैं। आज की स्थिति में राजा कौन है? जो प्रधान है, जो प्रमुख है, उसी को राजा कहा जा सकता है। घर के राजा कौन है? जो घर के निर्णय लेता है वो राजा है। उसी प्रकार देश का राजा कौन है? वो प्रधान है। और इस संसार का राजा कौन है? स्वयं वो अक्षरातीत है, स्वयं वो परमात्मा राजा है, जिसने इस संसार को, इस ब्रह्मांड को बनाया, जिसने स्वयं इस संसार के आत्माओं को बनाया और इस ब्रह्मांड को संचालन के रूप में छोड़ दिया। तब जाकर राजा का अस्तित्व का भान हमें पता चलता है कि सिर्फ राजा यहाँ पे एक शब्द के रूप में नहीं कहा जा रहा है, राजा एक बड़ा रूप है। और राजा किस प्रकार से यहाँ कहा जा रहा है कि चार युगों का राजा यहाँ पे वर्णित है। चार युग कौन-कौन से हैं? कलयुग, द्वापर युग, त्रेता युग और सत्ययुग। तो सत्ययुग में भी राजाएं हैं, उसका भी वर्णन किया गया है। त्रेता में भी राजा है, द्वापर में भी राजा है और कलयुग में भी राजा है। तो जिस प्रकार से यहाँ पे आगे वर्णन आता है,
वचन जो है व्यास के।
तो जो व्यास जी हैं, अर्थात जो महादेव व्यास हैं, व्यास का अर्थ सबको पता है हमारे विद्यार्थी को, व्यास का अर्थ एक उपाधि के तौर पे लिया जाता है। जिस प्रकार से जनक एक राजा थे, कहाँ के?
जनकपुर के, ठीक है। जनकपुर उस समय में जनक राजा होते थे, तो उनका नाम जनक। जैसे किसी भी नाम से वो राजा का नाम हो, लेकिन यदि पद में बैठ जाए तो उनका नाम क्या होता था? जनक। तो जनक एक पद के रूप में आता है। उसी प्रकार से जो विद्वान कहला जाते थे और जो आत्म साक्षात्कार के रूप में और जो लेखन कार्य करते थे उनको व्यास का उपाधि दिया जाता था। तब जाकर अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो व्यास ने उस भविष्य पुराण की रचना किया है और उसी भविष्य पुराण के अंदर उन चार युगों की राजाओं का वर्णन है, जिसमें
एक भयो राजा कृत।
तो इस प्रकार से राजाओं का वर्णन हमें चारों युगों में मिलता है। अब चार युगों के विषय में हम वर्णन करें। चार युग जिसको सत्य युग कहा जाता है। सत्य युग में यहाँ पे अभी बात हुई कृत राजा के विषय में वर्णन आया। सत्य युग क्या है? पौराणिक अर्थ में यही लगाया जाता है कि सत्ययुग वो समय है जहां पे सत्य, तप, ज्ञान और कर्म चारों चीजें हमें मिलता था मनुष्य के अंदर। जो मनुष्य था वो ये सब चारों कर्म करते हुए धर्मात्मा बनते थे और धर्म के कार्य पर लगते थे। सत्ययुग जहां पे हम अनेकों हरिश्चंद्र जैसे महान महान व्यक्तियों का नाम सुनते हैं, लेकिन क्या पौराणिक हिसाब से यदि हम सोचें तो क्या ये सही है? वैदिक काल के अनुसार समय हमेशा एक ही चीज है, समय कभी परिवर्तन नहीं होता। ये तो हमने एक दृष्टिकोण बना लिया कि सत्ययुग में धर्मात्मा रहते थे। यदि हम देखें सत्ययुग में भी पापी लोग थे, ऐसा नहीं कि सत्ययुग में पापी लोग नहीं थे। राम थे तो रावण अवश्य था, कृष्ण थे तो कंस भी था। ये इसका मतलब ये नहीं कि वहां पे सिर्फ पुण्य था, पाप नहीं। कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना था कि उस समय में जो मात्रा था पुण्य का वो ज्यादा था और पाप का पुण्य जो मात्रा था वो कम था। लेकिन जो कलयुग ये समय जो कहा जा रहा है, इस समय में आप देख सकते हैं कि छोटे से बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े बुजुर्ग तक आज पाप का घड़ा भर रहा है। आज जो दुर्योधन की बात हम करते हैं, जिस रावण की बात करते हैं, उससे भी गए गुजरे हमारे जो व्यक्तित्व है वो हो चुका।
तो इस आधार पे हम कहते हैं कि कलयुग में जो पाप है वो बढ़ गया है, जिसके कारण से हम अपने आप को भी उस परमात्मा से जुड़ा नहीं सकते। लेकिन उस समय की बात थी जब वो धर्मशास्त्र का अध्ययन करते थे, उस समय की बात थी जो वो जो पढ़ते थे वो आचरण करते थे, और जो आचरण करते थे उसको स्वयं परमात्मा की जो शक्ति है वो साक्षात्कार देती थी और ज्ञान देती थी, जिसके कारण वेद का उत्पन्न हुआ, जिसके कारण अनेकों शास्त्रों का उत्पन्न हुआ, जिसके कारण ऋषि महंत महात्मा जैसे लोगों का पूजा जाता था। लेकिन आज के युग में, कलयुग में यदि हम देखते हैं तो यहाँ पे क्या है, यदि महात्मा भी है और धोती भी लगाता है, आज उसको नहीं पूजा जाता। क्यों? क्योंकि हमें शक है कि कहीं उसके अंदर भी पाप ना भरा हो, क्योंकि ये कलयुग है और कलयुग में समय अति मायावी है। तो इस कारण से जो माया का चक्र चला आया हुआ है, जो ये सत्ययुग है, जो कलयुग है, हर समय में माया का प्रभाव था और अब भी है। लेकिन आज इस समय में भविष्य पुराण के द्वारा कुछ कहने जा रहे हैं, जहां पे राजाओं का वर्णन तो है ही, लेकिन राजाओं के वर्णन के साथ साथ क्या महत्वपूर्ण चीज आया हुआ है उस चीज के विषय में हमें जानना है। तो उस चीजों में हम जाने।
प्रहलाद भयो इस ठाम।
तो इस प्रकार से यहाँ पे जो राजाओं के विषय में ही वर्णन करने जा रहे हैं। सतयुग में जो राजा का वर्णन आया है, कृत राजा है, प्रहलाद है, हिरण्यकश्यप है। राजाओं को पांच वर्गीकरण किया गया है, जिसमें पहला आता है देव, दूसरा आता है ऋषि वर्ग का राजा, तीसरा आता है मनुष्य तन में जो लीला कर रहे हैं उसी राजा, चौथा है असुर का, तथा चौ-, पांचवा है म्लेच्छ का। म्लेच्छ अर्थात मुसलमान में। तो मुसलमान में तन में जो राजा होते हैं उसको म्लेच्छ राजाओं को वर्गीकरण में आ गया है। तो पांच प्रकार के राजा इस युग में बताए जाते हैं, जहां पे हम यहाँ आगे सुनते ही जाएंगे।
ताव पर धूम ऋषि कह्यो।
तो यहाँ पे जो Bitak के अंदर जो वर्णन किया गया है राजा का, यही कहा जा रहा है कि यहाँ पे पांच वर्गीकरण के आधार पे ही, ना कि सिर्फ मनुष्य तन के राजा के पद के आधार पर, बल्कि ऋषि हो, चाहे वो असुर हो, चाहे वो म्लेच्छ हो, उन सब के आधार पर यहाँ पे राजाओं का वर्णन किया गया है। और ये वर्णन करते हुए हम यहाँ पे ब्रह्मा जी के नाम को भी सुनेंगे।
ताव पर गौरी पातशाह।
तो इस प्रकार से जिस प्रकार हम सुन रहे थे राजाओं के विषय में, अब हमने आगे बढ़ाया है कि सतयुग के राजा, त्रेता के राजा तथा द्वापर के राजाओं में हम ये देखते हैं कि द्वापर के राजाओं में अर्जुन का भी नाम लिया गया है। विशेषकर यदि इतिहास पलटा के हम महाभारत को देखते हैं, महाभारत में हमें कहीं पे भी अर्जुन का राजा होने का वर्णन नहीं मिलता। अर्जुन कौन थे? पांच पांडु के जो पांच पांडव थे उनमें वो गिने जाते थे। पांडु के पुत्र अर्जुन थे जो छोटे, जिसमें अर्जुन भी गिने जाते थे, लेकिन वो राजा के रूप में कभी भी उनको नहीं गिना गया। राजा थे तो युधिष्ठिर थे, लेकिन राजा यहाँ पे क्यों कहा गया है, इसका वर्णन आता है कि राजा का अर्थ यही है कि जो प्रकाशवान हो, जो अपने यश को बढ़ाते हुए पूर्णतया संसार में उसको पहचाना जाए। तो इस प्रकार से अर्जुन जो है धनुर्धारी है। और ये हमें देखने को मिलता है कि गीता में जब योगेश्वर कृष्ण जी स्वयं अर्जुन से बात करते हैं तो उनका जो महत्व है और बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से अर्जुन को राजा के रूप में लेते हुए आगे बढ़ते हुए यहाँ पे अब कलयुग में बात आती है, जहाँ पे म्लेच्छ राजाओं ने इस भारत भूमि में हिंदुओं के ऊपर राज्य किया। तो यहाँ पे गौरी करके नाम आया हुआ है जो म्लेच्छ राजाओं का नाम है, लेकिन वो राजाओं के रूप में नहीं बल्कि सिर्फ हिंदुओं के दमन करने के रूप में यहाँ पे राजाओं का नाम लिया गया है।
सुल्तान अलाउद्दीन नाम,
और अलाउद्दीन ने भी इसी प्रकार से इस भारत भूमि में सोने और चांदी के लोभ में यहाँ पे युद्ध करने की स्थिति बनाया।
ताव पर नसीरुद्दीन,
तो नसीरुद्दीन ने भी यहाँ पे युद्ध करने आए।
लोड़ा महमूद इस ठाम।
तो इस प्रकार से यहाँ पे जितने भी लोग थे, जैसे शाहजहां हो गए, अकबर हो गए, शाहजहां के पुत्र औरंगजेब हैं, जिसने इस भारत भूमि में लगभग साढ़े तीन सौ साल पूर्व तक राज्य किया था। इससे पूर्व राज्य करते हुए जो हिंदू वर्ग है उनको मुसलमान वर्ग क्या करते थे, स्वयं उनकी मूर्ति, उनके मंदिर को तोड़ा जाता था, उनके जो जनेऊ है उनको कर के रूप में उनसे पैसा उठाया जाता था। वो सिर्फ इतना ही ना करते हुए जो ब्राह्मण देख जाते थे उनको मांस खाने के लिए कहा जाता था, जिसके कारण उसका धर्म भ्रष्ट हो जाए और वो मुसलमान के रूप में परिवर्तित हो जाए। तो इस प्रकार से जो राज्य हो रहा था उस समय की बात है, उस समय में क्या घटना होता है यहाँ पे वर्णन हो रहा है।
ताऊ पर औरंगजेब ए कलयुग के नाम। आगे अवतार होएगा बुद्ध कलंकिष्ठ ठाम।
तो यहाँ पे वर्णन आ रहा है कि जब म्लेच्छ का राज्य होगा, जहाँ पे स्वयं औरंगजेब राज्य करा होगा, उस समय की बात है कि वहाँ उस समय में स्वयं कौन आएंगे? बुद्ध निष्कलंक का अवतार। बुद्ध का अर्थ क्या है? हम बुद्ध का नाम लेते हैं, गौतम बुद्ध को याद करते हैं, लेकिन गौतम बुद्ध का नाम भी गौतम बुद्ध नहीं था, उनका नाम था सिद्धार्थ गौतम। उन्होंने सात साल तक तप करने के बाद जब उनको प्रकाश मिला, जब उन्होंने समाधि लगाई, तब जाकर उनको बुद्ध कहा जाता है। बुद्ध अर्थात जागृत अवस्था वाले आदमी, जो जागृत अवस्था तक पहुंच चुका है उसको बुद्ध कहा जाता था। उसी प्रकार से बुद्ध निष्कलंक अवतार, जो निष्कलंक हो, जिसमें कोई कलंक ना हो, उसको बुद्ध निष्कलंक अवतार कहा जाता था। उस भविष्य पुराण में जब अब आगे पहुंचते हैं, उस भविष्य पुराण में क्या कहा जा रहा है? मही तले चमले छानम राजवंश प्रवर्तते परस्परे विरोधे च औरंगाख्यो भवेत्यता। विक्रमस्य गते अब्दे सप्तदश त्रिकम यदा तदयाम सचिदानंदो अक्षरात परतः पर। तो यहाँ पे जो श्लोक के द्वारा ये कहा जा रहा है कि औरंगजेब के समय में जब समय होगा 1738 का समय विक्रम संवत, तो उस समय की बात है जो स्वयं अक्षर से भी परे, जो अक्षरात परतः पर से उस धाम से लीला करते हुए इस ब्रह्मांड में कौन आएंगे? स्वयं अक्षरातीत आकर इस भूमि में लीला करेंगे, जहां पे वो ब्रह्ममुनि लीला करेंगे। जिस धरती में कलयुग का वास है, जिस धरती में मनुष्य सिर्फ क्या करना चाहता है, इस धरती में आकर वो ब्रह्ममुनि का लीला होगा। इस प्रकार से यहाँ पे बताया गया है। अक्षरातीत, अक्षरातीत का अर्थ होता है कि जो अक्षर से भी परे हो। लेकिन आज हम परमात्मा किस प्रकार से पुकारते हैं और परमात्मा किसको कहते हैं?
इसी में हम सब उलझे हुए हैं। इस दुनिया के लोग परमात्मा को तो ढूंढते हैं, लेकिन ढूंढते कहाँ पे? यदि हम देखें समाज में आज हमारे ही जो हिंदू वर्ग है, जो वैदिक वर्ग है, उसमें हम कितने को परमात्मा कहते हुए भागते हैं। आज समाज देखें, संप्रदाय 700 से भी अधिक हो चुका है। 700 में से हर एक संप्रदाय का अपना अपना पद्धति है, अपना अपना मत है और अपना अपना ग्रंथ है। जिस प्रकार से ये 18 पुराण की बात आई, 18 पुराण में क्या क्या चीजें हैं? विष्णु पुराण है, गरुड़ पुराण है, इसमें ब्रह्म पुराण है, उसी प्रकार भागवत है। तो यहाँ पे जितने भी ग्रंथ आपको मिलते हैं उतने ही प्रकार के परमात्मा यहाँ पे गिनाया जा सकता है। लेकिन क्या परमात्मा अनेकों है या एक है? वेद क्या कहता है, धर्मशास्त्र क्या कहता है? जब हम धर्मशास्त्र पर जाते हैं तो एको हम बहुश्याम का नारा हमें सुनने में आता है। एक परमात्मा के अलावा और कोई परमात्मा नहीं है। जब एक परमात्मा ही है तो वेद कहता है द्वितीयो नास्ति, तृतीय नास्ति, ना दो है ना तीन है, है तो सिर्फ कितना है? एक है। लेकिन एक के अलावा जो और को पूछता है वो कौन है? इस समाज में अब हम देखें, हम जब बचपन में थे हमें मूर्ति पूजा करने के लिए प्रेरित किया जाता था। जब हम समाज से लेकर एक मंदिर तक जाते थे तो मंदिर में जाने के बाद हमें एक मूर्ति दिखाई देती है भगवान की जो, तो उसमें जाकर हम चरणों में क्या करते हैं, मत्था टेकते हैं, आरती करते हैं तथा जितने भी प्रसाद और पैसे के रूप में हम जो दान देना चाहते हैं वो हम देते हैं। लेकिन ना तो वहाँ पे कोई है जो उस प्रसाद को ग्रहण कर सकता है, ना ही वहाँ पे कोई है जो दान दिया हुआ पैसा सकारात्मक रूप से प्रयोग कर सकता है। उस पैसे का क्या होगा जो हम मंदिर के चौखट पे रख देते हैं, वो पैसा कोई आकर उसको ले जाता है। हो सकता है उसका नकारात्मक प्रयोग हो, हो सकता है कोई उससे बीड़ी पिए, हो सकता है उससे कोई नशा करे। लेकिन यदि वही दान और पुण्य का कार्य हम यदि सकारात्मक ज्ञान से हम आगे बढ़ते हुए परमात्मा को पहचान कर यदि परोपकार करते हैं तो वही दान दिया हुआ पैसा हम विश्वविद्यालय के रूप में स्थापना करने के लिए, विद्यार्थी को पढ़ाने के लिए और ज्ञान आर्जन कराने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे परमात्मा के विषय में।
मत आती है संप्रदाय का, और संप्रदाय में ऐसे मत है कि कोई कहता है परमात्मा साकार है, कोई कहता है परमात्मा निराकार है, कोई कहता है साकार और निराकार है, और कोई कहता है साकार और निराकार से भी वो परमात्मा भिन्न है। तो किस प्रकार से हम उस परमात्मा को जाने कि इस दुनिया में हम रह रहे हैं। एक मेंढक है इस दुनिया में है और उसको सिर्फ एक कुआं दिखाई दे रहा है, जिसको लगता है कि ये संसार ही सब, ये कुआं ही मेरा सबसे बड़ा संसार है। कोई बाहर आके एक मेंढक गिरता है और कहता है कि इस कुएं से भी बाहर भी कुछ दुनिया है जहां पे और भी चीजें मिल सकता है, लेकिन वो मूर्ख मेंढक क्या कहेगा? वो यही कहेगा कि नहीं, इस कुआं ही संसार है और इससे परे कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसने कुछ देखा नहीं। लेकिन जो परे से कोई आया होगा वो बता सकता है कि कुएं से बाहर भी कुछ है। उसी प्रकार से जो हम हैं इस दुनिया में, हम क्या कहेंगे? जो चीज हमें दिखाई देता है, जो हम सुनते हैं, उसी को हम मानते हैं। लेकिन जब हम इस कुएं रूपी इस मन से भी बाहर, इस दुनिया से अलग हो जाते हैं, तब जाकर हम उस परमात्मा के साक्षात्कार कर सकते हैं। अब साकार की बात आती है, साकार हम किसको कहते हैं? जो रूप, रंग, आकार दिखाई देता है उसको हम साकार कहते हैं। जो इस दुनिया में जितने भी अवतार के रूप में आए हैं वो क्या है? श्री रामचंद्र जी हुए हैं जो दशरथ के पुत्र थे, आज हम उनको परमात्मा कहते हैं। जो शिव जी हैं जिसको हम त्रिदेव के रूप में मानते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश, उनको भी हम परमात्मा के रूप में मानते हैं। कृष्ण जी हैं वो भी इसी दुनिया में अवतार लिए थे, जो विष्णु जी के अवतार हैं ऐसा कहा जाता है पुराणों के अनुसार, उनको भी हम परमात्मा के रूप मानते हैं। और एक है आदि नारायण जिसको हम स्वयं परमात्मा के रूप में फिर मानते हैं। अब माने तो किसको माने? तो इस द्वंद्व को दूर करने के लिए एक ही प्रश्न है। इस दुनिया में जितने भी लोग आए और जितने भी लोगों ने कार्य किया, और जब इस संसार की क्या हो जाएगा, नाश हो जाएगा, तो ये संसार रहेगा या नहीं? ये संसार भी नहीं रहेगा, ना उस आदमी का अस्तित्व रहेगा, ना उसका नाम ही रहेगा। जो ज्ञान था वो ज्ञान रहेगा, और अनादिकाल से वो ज्ञान चला आ रहा था और अनादिकाल तक वो चलता रहेगा। लेकिन जो शक्ति ने कार्य किया था और जो लीला हुई थी वो महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार से हम जानेंगे तो संसार में आज दिन तक जिस जिसने भी लीला किया था अवतारों ने, वो सब कौन थे?
वो स्वयं आदि नारायण के जो जीव है, एक को हम बहुश्याम कहते हुए जब उन्होंने सृष्टि की रचना की और जिस प्रकार से हर मनुष्य तन के अंदर एक चेतन रूपी जीव चला गया, अंदर बैठकर जो लीला कर रहा है, उस जीव के द्वारा ही जब सकारात्मक रूप से इस दुनिया में कार्य होता है, धर्म की उत्पत्ति होती है, तब जाकर उस जीव को हम क्या कहते हैं? पुण्य रूपी जीव, जिसको भगवान की उपाधि अंतिम में मिलता है। और उसी को लोग क्या करते हैं, सैयों दशकों होने के बाद उनको ही भगवान के रूप में पूजा जाता है। ये कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन जिस प्रकार से आज वैदिक समाज, हम आर्य समाज के रूप में भी कहते हैं, जब दयानंद जी, महर्षि दयानंद जी की हम बात करते हैं, आज महर्षि दयानंद जी की हर जो चीजें हैं, कार्य है, उसको नहीं पूजा जाता। आज आर्य समाज में हम यदि जाते हैं, दयानंद जी के हम भजन को सुनते हैं, दयानंद जी की हर चीज़ों को हम गाते हैं, लेकिन जो दयानंद जी ने जिस प्रकार से कार्य किया था उसको हम अपने जीवन में नहीं उतारते। उसी प्रकार से यदि 100 और 200 बरस कट जाए और जो ज्ञान दयानंद जी ने दिया था उसका अनुसरण ना करके सिर्फ दयानंद जी का भजन और कीर्तन करता जाए तो दयानंद जी भगवान बनेंगे या नहीं? दयानंद जी को सब भगवान की उपाधि देंगे और दयानंद जी को एक मूर्ति के रूप में स्थापित किया जाएगा और उनको भी एक भगवान का दर्जा के रूप में ही रख दिया जाएगा, उनको भी एक साकार भगवान के रूप में पूजा जाएगा। तो उस प्रकार से आज साकार बनाते हुए लोग क्या कर रहे हैं, अपने मनोकांक्षा को पूर्ण कर रहे हैं। तो परमात्मा हम ना ढूंढते हुए, एक मूर्ति को बनाते हुए, एक मंदिर पे स्थापित करते हुए हमने यही जाना कि किस प्रकार से पैसे लेना है और परमात्मा के पूजन ना करते हुए किस प्रकार से हमको प्रसाद को ग्रहण करना है। बस हम परमात्मा की खोज में नहीं जा पाए। अब उस साकार से लेकर हम थोड़ा सा ऊपर जाते हैं निराकार की ओर। निराकार किसको कहते हैं? जिसका कोई आकार ना हो उसको निराकार कहा जाता है। निराकार को ही हम परमात्मा के रूप में लेते हैं। कईयों लोग गुण के आधार पर लिया जाता है, उस परमात्मा को निर्गुण भी कहा जाता है और निराकार भी कहा जाता है। निराकार इसीलिए क्योंकि उनका निश्चित रूप नहीं है कि ऐसा ही है करके कोई मनुष्य तन अपने बुद्धि के द्वारा उसको आकलन नहीं कर सकता, इसीलिए निर्गुण और निराकार कहा गया है। लेकिन वो निराकार है ये दावेदार करके हम नहीं कह सकते। लेकिन उस प्रकार से साकार और निराकार से परे होते हुए जब हम साकार और निराकार से परिधि से परे हो जाते हैं, तब जाकर हमारे जो बुद्धि का सोचने का शक्ति है, तब जाकर उपनिषद कहता है, न तत्र चक्षुर्गच्छति, न वाक गच्छति, न मनो न विद्मो। उपनिषद का ये श्लोक कह रहा है कि वो परमात्मा है जिसके उस परमधाम में न मन पहुंचता है, ना ये आंख पहुंचती है, ना हमारी श्रवण शक्ति पहुंचता है, ना हमारा ज्ञान ही पहुंचता है। वो ऐसा स्थान है। तो इसीलिए उस परमात्मा तक पहुंचने के लिए ज्ञान की आवश्यकता तो है ही, लेकिन ज्ञान के साथ साथ आचरण और शुद्ध बुद्धि के साथ साथ शुद्ध हृदय भी चाहिए। और तब जाकर हम उस परमात्मा की जो शुद्ध ज्ञान है उसको ग्रहण करते हुए हम उस परमात्मा की जो खोज हम कर रहे हैं, हम उस तक पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पे
श्री महामति कहे साथ जी।
तो यहाँ पे श्री महामती जी यही पुकार पुकार के क्या कह रही हैं कि जो भी इस दुनिया में जो भी आत्माएं आई हुई हैं, आत्मा के साथ साथ जो भी इस दुनिया में जीव हो चाहे ईश्वरीय सृष्टि हो, इस दुनिया में यदि परमात्मा की ज्ञान आई है तो वो परमात्मा ज्ञान सबके लिए, सबको उसी प्रकार से कृपा होगी, उसी प्रकार से मेहर होगी। बस होना चाहिए तो एक पात्र, पात्र में एक बर्तन, जो बर्तन हो वो नीचे की ओर ना होकर ऊपर की हो, और बारिश का ज्ञान हो रहा हो तो उसके हृदय में वो ठहर जाए, और जब ठहरता है तो वो प्यास भी बुझा सकता है। तो इस प्रकार से जब महामती जी कह रहे हैं, मनुष्यों, जो तन तुम्हें मिला हुआ है उसमें तुम सावचेत हो जाओ। सुनो रे सत के बंजारे कह के तो उस पंडित को कहा जाता है जो धर्म को बेचता है, लेकिन हम धर्म को बेचने वाले मनुष्य नहीं। हम तो एक आए हुए एक तन है जिसके अंदर जीव भी लीला करता है और उसके अंदर आत्मा भी लीला कर रहे हैं। लेकिन फिर भी स्वयं को ये अनुभूति होते हुए भी हम फिर भी किस सुख के लिए इस संसार में पीछे पड़े हुए हैं, ये हमें किसी को भी पता नहीं। कल मैं एक ग्रंथ पढ़ रहा था, एक छोटा सा किताब पढ़ रहा था, उसमें यही लिखा था कि हर कोई मनुष्य आज आज़ादी चाहता है, हर लड़का आज़ादी चाहता है, हर कोई नियम में बंधना नहीं चाहता।
लड़की भी कहता कहती है कि मुझे आज़ाद कर दो, मैं हॉस्टल से, मैं लड़के के हॉस्टल में जाना चाहता हूँ, मुझे 24 घंटे तक आज़ादी दे दो। लड़का भी यही कहता है कि मुझे लड़कियों के हॉस्टल पे जाने के लिए आज़ादी दे दो, मैं 24 घंटे तक आज़ाद रहना चाहता हूँ। और वो अंतिम में यही वाक्य दोहराते हैं कि लड़का और लड़की बराबर है। जब ये वाक्य दोहराया जाता है तो सुनने में अच्छा लगता है कि लड़का और लड़की बराबर होने के नाते सबको आज़ाद हो जाना चाहिए, लेकिन वहाँ पे वो ऋषि कहते हैं कि ये तो सिर्फ आडंबर है एक सत्य को छिपाने के लिए। हम नियमों को पालन नहीं करना चाहते, हम बीमार हैं, हमारे मन बीमार है, हमारा मन इस प्रकार से बीमार है कि हम उस मायावी दुनिया के ही चीज़ों को खाना चाहते हैं। यहाँ पे और एक उदाहरण देते हुए वो समझाते हैं कि जब एक बंदा बीमार होता है, 105 डिग्री का उसको बुखार है, तो वहाँ उसकी बीवी उसको पूछती है कि आपको क्या बना के मैं दूँ, दूध बना के मैं पिला दूँ? तो वो बंदा कहता है मुझे दूध पीने की इच्छा नहीं है। अंतिम में वो पूछती है मैं साबूदाना बना के आपको खिला दूँ? तो वो फिर से कहता है कि मुझे साबूदाना खाने की भी इच्छा नहीं है। लेकिन वो पत्नी कहती है प्यार से, डॉक्टर ने कुछ खाने के लिए कहा है, तब जाकर क्या होगा, दवाई का कुछ असर होगा। तब जाकर वो कहता है चलो ठीक है, तो पकौड़े बना देना और थोड़ा सा मिर्च और मसाला भी डाल देना। अब हम सोचें क्या वो बीमार व्यक्ति और बीमार होगा या सुधर जाएगा? हमें ये सबको पता है कि वो व्यक्ति और बिगड़ेगा और बीमार होने से मृत्यु के गाल को भी वो समा सकता है। उसी प्रकार से आज का मनुष्य है जो बीमार है, मायावी चीजों से बीमार है, लेकिन मायावी चीजों से मन के विकार होने के कारण अब वो क्या कहते हैं? यदि हम कहें क्या ज्ञान और सत्संग में जाना चाहते हो, वो कहते हैं नहीं नहीं, हमें तो जाना नहीं है। और फिर से पूछा जाए थोड़ा सा और कुछ ऑडियो सुना दूं, वैराग्य की बातें सुन लो, तो वो कहेंगे नहीं मुझे भूख नहीं है। लेकिन उसको कहा जाए नहीं कुछ तो खाना पड़ेगा, तब बातें होती है सहेलियों के बीच, लड़कियों के बीच कि किस प्रकार से नकारात्मक बातें ही इस मायावी दुनिया की बातें ही होती रहती है। उस समय हमें पता लग जाना चाहिए कि जो मन हमारा है वो मन कहाँ लग रहा है, मन बीमार है या हमारा निरोग है। यदि मन बीमार है तो हमें समझ लेना चाहिए कि मन को, रोग को सुधारने के लिए दूध तो पीना ही चाहिए।
साबूदाना तो खाना ही चाहिए, तब जाकर हमारा ये जो रोग है निवारण होगा और स्वस्थ होने के बाद ही हम कुछ कार्य सकते हैं। उसी प्रकार से जो मन में रोग लगा हुआ है, यदि चर्चा नहीं सुनते, वैराग्य धारण नहीं करते, ध्यान का थोड़ा सा आचरण नहीं करते, तो हमारा जो मन है वो कभी भी शुद्ध नहीं हो सकता। और जो रोग हमारे मन को लगा हुआ है, अंतिम में समय बीतते बीतते ये मन रोगे होते हुए ही इस संसार को छोड़ के चला जाएगा। तो इस प्रकार से धामधनी भी यही कह रहे हैं श्री महामती जी।
शास्त्र कहे यूं कर।
तो इस प्रकार से भविष्य पुराण में चार युगों की राजाओं को वर्णन करते हुए भविष्य पुराण में अक्षरातीत आने की विषय में भी बात हो गए, वो ब्रह्म आत्मा आने के विषय में भी बात हो गए। कल जाकर हम सुनेंगे कि किस प्रकार से ब्रह्म आत्मा इस दुनिया में आते हैं, क्या-क्या लीला होती है और किस प्रकार इस दुनिया में हम उनसे लाभ लेते हुए उनके ही पथ पे आगे बढ़ते हुए उस परमात्मा को पा सकते हैं।
आगे अपनी बीतक।
तो सभी सुंदर साथ को यही कहा जा रहा है कि आगे हम अपनी बीतकों के विषय में बात करेंगे।
सो लीजे चित धर।
तो हे सुंदर साथ जी, जो भी चीज़ें हम यहाँ पे वर्णन करने जा रहे हैं, जो भी हम वर्णन करेंगे और जो भी वर्णन कल जाके होगा, उसको यदि चित्त में धरोगे नहीं, यदि चित्त में धरने के बाद उसका चिंतन नहीं करोगे, तो ये जो ज्ञान है वो निरर्थक चला जाएगा। इसीलिए धामधनी सिर्फ इतना ही कह रहे हैं पुकारते हुए सब सुंदर साथ को कि जो ज्ञान वाचा जा रहा है, अब इसको ध्यान देते हुए अपने आचरण में लाइए तथा अपने जीवन को सुधार कीजिए और अपने आत्माओं को उस परम धाम तक, परमात्मा तक जुड़ाते हुए अपनी आत्माओं का कल्याण करते हुए आगे बढ़े। इसी के साथ आज का ये bitak charcha हम यहाँ पे समापन करते हैं। अब चौपाई दोहराएंगे।
श्री महामति कहे साथ जी।
श्री महामति कहे साथ जी,
शास्त्र कहे यूं कर।
शास्त्र कहे यो कर,
आगे अपनी बीतक।
आगे अपनी बीतक।
सो लीजे चित धर।
सो लीजे चित धर।
सो लीजे चित धर।
बोले श्री Prannath
Prannath प्यारे की जय।
बोलो Shri-Prannath प्यारे की। बोलो।